जय हिंद प्यारे बच्चों, स्वागत है आपका आपके अपने परिवार Bharatvarsh Classes में। प्यारे बच्चों, आप सभी जान रहे हो कि कल 6 मई 2023 को आप सभी को क्लास 4 का हिंदी का एग्ज़ाम होना है। और बच्चा, इसी को ध्यान में रखते हुए मैं आपके लिए ले आया हूँ 40 मोस्ट important question. बच्चों, इस प्रश्न को आपको अच्छी तरह से याद कर लेना है, रट लेना है और आपको एक तरह से आइडिया लग जाएगा कि मैं प्रश्नों के उत्तर को किस प्रकार लिखूं, कितने तरह के प्रश्न पूछे जाएंगे। तो सबसे पहले जितने भी बच्चे Bharatvarsh Classes पर पहली बार आए हैं, आप प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए बच्चा, ताकि आपको जब भी वीडियोस आए आपको नोटिफिकेशन मिल सके। और जल्दी से इस वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। चलिए प्रारंभ करते हैं। सबसे पहला प्रश्न दिया गया है, कोयल की बोली कैसी है। वन लाइनर प्रश्न है बच्चों, आपको इसे याद रखना है। कोयल की बोली कैसी है, तो आपको याद रखना है मीठी। कोयल की बोली कैसी है बच्चा? मीठी है। आप इसे एक वाक्य में भी लिख सकते हो कि कोयल की बोली मीठी है। इस तरह से आपको करना है। दूसरा प्रश्न है, कोयल कूक कूक कर किसे बुलाती होगी? तो कोयल अपनी माँ को बुलाती होगी। किसे बुलाती होगी बच्चा? अपनी माँ को। आपको याद रखना है, कोयल कूक कूक कर अपनी माँ को बुलाती होगी। विद्वान, बहुभाषी विद्वान की मातृभाषा क्या है? तो बताइए, बहुभाषी विद्वान की मातृभाषा क्या थी? उन्होंने क्या बोला था? अम्मा अम्मा। तो उसकी मातृभाषा तमिल थी। क्या थी बच्चा? तमिल थी। प्रश्न संख्या 4 दे रखा है, तेनालीराम किसके दरबार में थे? बताइए, तेनालीराम किसके दरबार में थे? तो राजा कृष्णदेव राय के। किसके दरबार में थे बच्चा? राजा कृष्णदेव राय के दरबार में थे। पांचवा प्रश्न कहते हैं, पापा शुरू शुरू में क्या बनना चाहते थे? पापा जब छोटे थे, इस पाठ से लिया गया है, तो याद रखना आपको चौकीदार। पापा शुरू शुरू बार में चौकीदार बनना चाहते थे, फिर वे अलग-अलग बनना चाहते थे, कभी आइसक्रीम बेचने वाले, कभी संटिंग करने वाले, ठीक है, कभी वो कुत्ते भी बनना चाहते थे, और अंत में वे एक अच्छा इंसान बनना चाहते हैं। छठा प्रश्न है, पापा ठेले में क्या बेचना चाहते थे? तो आइसक्रीम। क्या बेचना चाहते थे बच्चा? आइसक्रीम बेचना चाहते थे। वे क्या कहते थे कि मैं बच्चों को मुफ्त में आइसक्रीम दिया करूंगा। सातवां प्रश्न है, कक्षा का मॉनिटर कौन था? याद रखना है अंकुश। कौन था बच्चा? अंकुश था। अंकुश कितनी कक्षा में पढ़ता था? तो कक्षा 4 में पढ़ता था। पाँच, यहाँ पे अगला प्रश्न दिया गया है, प्रश्न संख्या 8, अंकुश किसकी शिकायत वर्ग शिक्षिका से कर देता था? बिल्कुल बच्चा, आपको इन 40 प्रश्नों को अच्छी प्रकार से देखना है, बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। आप विश्वास मानिए, आपका बहुत सारा प्रश्न ऐसा रहेगा जो इस वीडियो से ही आएगा। तो अंकुश किसकी शिकायत वर्ग शिक्षिका से कर देता था? निकष की शिकायत। किसकी शिकायत कर देता था बच्चा? निकष की शिकायत कर देता था। और उसकी शिकायत वह क्यों करता था? क्योंकि वह कई बार, अ, कक्षा में देर से पहुंचता था, होमवर्क करके नहीं आता था, और होमवर्क की चेक करना, अ, वर्दी का निरीक्षण करना, सभी बच्चों को अच्छे से समय पर स्कूल पहुंचने की सभी सूचना अंकुश को देनी होती थी, इसीलिए वह निकस की शिकायत वर्ग शिक्षिका से कर देता था। सिर्फ निकस की नहीं, अन्य जो बच्चे जो भी शरारत करते थे उनकी भी शिकायत करता था। नौवां प्रश्न है, अंकुश और निकस कितनी कक्षा में पढ़ते थे? तो कक्षा चार में पढ़ते थे। कौन सी कक्षा में पढ़ते थे बच्चा? कक्षा चार में पढ़ते थे। प्रश्न संख्या दसवां पूछा गया है, दादी ने अपनी साड़ी कहाँ सूखने के लिए टांगी थी? बताइए, दादी की साड़ी पाठ से है तो यहाँ पे आप याद रखिएगा कपड़े सुखाने की रस्सी पर। कहाँ टांगी थी बच्चा? कपड़े सुखाने वाली रस्सी पर आप यहाँ पे टांगी थी। चलिए ग्यारहवां प्रश्न है, चोर ने कहाँ से चोरी की थी? बताइए, चोर ने कहाँ से चोरी की थी? आप याद रखिएगा गहने की दुकान से। वह कहाँ से चोरी किया था? गहने की दुकान से। तो साड़ी उड़ते हुए उसके गले में लपेट गई थी और वह चोर पकड़ा गया था। बारहवां प्रश्न है, उड़ते हुए साड़ी कहाँ गिरी? तो याद रखिएगा लक्ष्मी के गोद में। किसके गोद में गिरी थी? लक्ष्मी के गोद में गिरी थी। चलिए तेरहवां प्रश्न पूछा गया है, नानी को क्यों कहते नानी, पानी को क्यों कहते पानी, हाथी क्यों होता है काला, दादी फेर रही क्यों? अब यहाँ पे खाली स्थान है, तो दादी फेर रही क्यों क्या होगा? माला, ताला, का, कला या फूल? तो होगा माला। क्या होगा? माला। इससे आपको याद रखना है कि कविता आपको जरूर ध्यान रखना है। आपके बुक में कविता दिया हुआ है सबसे पहले कोयल को, तो कोयल पढ़ लीजिए। दूसरा आपको दिया हुआ है, ठीक है, कुत्ते की सीख, उसे आपको पढ़ लेना अच्छे से। बीजुका को अच्छे से पढ़ लेना है, बादल वाले कविता को पढ़ लेना है, और आपको एक क्यों जो कविता है, ये पांच कविता आपको अच्छे से पढ़ लेना है बच्चा, सिर्फ पढ़ लेना है, कोई ऐसा हार्ड क्वेश्चन नहीं आएगा, आपको सिर्फ एक एक दो दो बार पढ़ लेना है। इसी प्रकार से विकल्प के तौर पर आएंगे तो आप अच्छे से कर सकते हो। प्रश्न संख्या चौदह दिया गया है, मोची अपना पेट भरने लायक भी कमाई क्यों नहीं कर पाता था? ये पाठ है सोने के जूते। सोने के जूते में आप सभी ने पढ़ा होगा कि सोने के जूते में जो मोची है वो जूते नहीं बेच पाता था। क्यों नहीं बेच पाता था? तो आपको लिखना है, उस गांव के ज़्यादातर लोग खाली पैर रहते थे और कोई ही जूते पहनता था, कोई कोई ही था जो जूते पहनता था और फटने पर पैबंद लगा लेता था, उसे फिर से सिल लेता था, इसीलिए उसकी कमाई नहीं होती थी। तो फिर उसने क्या किया था? वो बोला था कि अगर जो काम बिना साधे ना मेहनत से ना साधे उसे बुद्धि से साधना चाहिए। तो उसने क्या बोला था कि मेरे बनाए गए सोने के जूतों में से, मेरे बनाए गए जूते में से एक सोने का जूता हो जाएगा, फिर उसकी कमाई होने लगी थी। पंद्रहवां प्रश्न दिया गया है, गांव में सभी लोग मोची के पास जूते बनवाने क्यों आने लगे? तो मैंने अभी आपको बताया है, सबको लालच आ गया था।
लिखिएगा, क्योंकि सभी लोगों को सोने के जूते का लालच था। सब क्या सोचते थे कि शायद मेरा सोने का जूता बन जाएगा, शायद मेरा सोने का जूता बन जाएगा, इसीलिए सब लोग उसके पास आने लगे थे। चलिए सोलहवां प्रश्न है बच्चा, जो सोने के, जो सोने के, यहाँ पे के होगा, जो सोने के आभूषण बनाता है उसे क्या कहते हैं? तो आपको याद रखना है सुनार। क्या कहते हैं बच्चा? सुनार कहते हैं। जो सोने का आभूषण बनाता है उसे सुनार कहते हैं। यहाँ पे सोने के जगह में आपको पूछ दे लोहे का सामान बनाता है, लोहे का सामान, तो लोहे का सामान में आपको याद रखना है लोहार। क्या याद रखिएगा बच्चा? लोहार। सोने का पूछेगा तो सुनार, लोहे का पूछेगा तो लोहार। सत्रहवां प्रश्न है, जो मिट्टी के घड़े बनाता है उसे क्या कहते हैं? तो उसे बोलते हैं कुम्हार। क्या बोलते हैं? कुम्हार। जो कपड़े सिलता है उसे क्या कहते हैं? उसे कहते हैं दर्जी। क्या कहते हैं? दर्जी। उन्नीसवां प्रश्न है, आसमान का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? सबसे पहले आपको समझना होगा पर्यायवाची शब्द क्या है। तो पर्यायवाची शब्द है बच्चा एक वस्तु के अनेक नाम। क्या है? एक वस्तु के अनेक नाम को हम लोग पर्यायवाची शब्द कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल आप पानी को जल भी कहते हो, नीर भी कहते हो, अम्बु भी कहते हो, वारी भी कहते हो, तो ये सभी क्या है? पर्यायवाची शब्द हैं। आसमान का पर्यायवाची शब्द आसमान और गगन होगा। क्या होगा? आसमान और गगन। मेघ का पर्यायवाची शब्द बादल और नीरद होगा, बादल और नीरद। आपसे कमल का भी पूछ सकता है, तो कमल का याद रखिएगा पंकज और अरविंद। पंक यानी कीचड़, जा मतलब जन्म लेना, तो पंकज यानी कीचड़ में जन्म लेता है कमल। गांधी जी कहाँ की यात्रा पर जा रहे थे? तो गांधी जी डांडी की यात्रा पर जा रहे थे, समुद्र वो जा रहे थे नमक कानून को तोड़ने के लिए, ठीक है। तो वो कहाँ जा रहे थे? डांडी की यात्रा पर। धन्नी किसकी देखभाल करने के लिए आश्रम में रुक गया? तो बिन्नी की, जो उसकी बकरी थी बिन्नी, उसकी देखभाल करने के लिए वह आश्रम में रुक गया था। तेईसवां प्रश्न है, थप रोटी थप दाल में बच्चे क्या बनाने का खेल खेलते हैं? तो वो दाल और खीर बनाने का खेल खेलते हैं। क्या बच्चा? दाल और खीर बनाने का, ठीक है। और इसमें एक बिल्ली भी आती है और बिल्ली मटके से खीर और दाल चुराती है। ये आपने पढ़ा होगा, आपने अपने विद्यालय में इस प्रकार के नाटक को किया भी होगा अपने दोस्तों के साथ, अपने सहेलियों के साथ, ठीक है बच्चा। चलिए, आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो प्लीज़ बच्चा इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा, ताकि जिसको जिसका कल एग्जाम में उसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मिल सके, वे बच्चे यहाँ से रिवाइज कर सके। चौबीसवां प्रश्न है, कुत्ता किसका पीछा कर रहा था? तो याद रखना है बच्चा, खरहे का। किसका पीछा कर रहा था? खरहे का। वो खरहे का पीछा कर रहा था। ये दिया हुआ है यहाँ पे जो कविता है आपको कुत्ते की सीख, उससे लिया गया है। पच्चीसवां प्रश्न है, कुत्ते को देखकर लोमड़ी ने क्या कहा? तो लोमड़ी ने कहा कि तुम खरहे से हारे। क्या कहती है लोमड़ी उसे चिढ़ाकर? तुम तो एक खरहे से हारे। लेकिन फिर वो क्या बोलता है कुत्ता कि मैं तो केवल एक दिन का भोजन पाने के लिए दौड़ रहा था, खरहा अपनी जान बचाने के लिए दौड़ रहा था, तो इसलिए ये हार जाता है।
छब्बीसवां प्रश्न है बच्चा, पिंकी का जन्म कहाँ हुआ था? ये आपके लिए गया है स्माइल पिंकी, ठीक है, स्माइल पिंकी पार्ट से। तो ये आपको याद रखना है उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर में, उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर में पिंकी का जन्म हुआ था। सत्ताईसवां प्रश्न है, ईद का चांद होना मुहावरे का क्या अर्थ है? तो ईद का चांद होना मुहावरे का अर्थ होता है कभी-कभी दिखाई देना। जैसे राम आजकल ईद का चांद हो गया है, यानी वह कभी-कभी दिखाई देता है। जैसे आप कभी विद्यालय जाते हो, विद्यालय में दो तीन दिन एब्सेंट करते हो, फिर जाते हो, फिर एब्सेंट करते हो, तो आपकी शिक्षक या शिक्षिकाएं क्या बोलते हैं कि अरे तुम तो ईद का चांद हो गए हो, यानी तुम तो कभी-कभी दिखाई देते हो। ऐसे आपको याद रखना है। आंख दिखाना मुहावरे का क्या अर्थ है? तो आंख दिखाना मुहावरे का अर्थ होता है धमकाना। वह आंख दिखा रहा है, यानी वो मुझे धमका रहा है। बीजूका कहाँ खड़ा रहता है? बीजूका खेतों में खड़ा रहता है। कहाँ खड़ा रहता है बच्चा? खेतों में। बीजूका को देखकर कौन हड़कते हैं? तो गाय और भैंसा। कौन हड़कते हैं बच्चा? गाय और भैंसा हड़कते हैं, यानी उससे डरते हैं। मौसम की मार कौन सहता है? तो मौसम की मार बीजूका सहता है। बत्तीसवां प्रश्न है, पिंकी को ऑस्कर अवार्ड कब मिला था? तो ये 2009 में। इसमें आप एक बार किताब में जरूर चेक कर लीजिएगा, स्माइल पिंकी में 2009 मुझे लग रहा है, 2009 में। कटे ओठ वाले बच्चों की मदद करने वाले संस्था का क्या नाम है? तो उसका नाम है बच्चा स्माइल ट्रेन। क्या नाम है? स्माइल ट्रेन, जो क्लेफ्ट लिफ्ट वाले बच्चे होते हैं उनकी यह मदद करती है। चौंतीसवां प्रश्न है, सनी बाजार से क्या खरीद कर लाया था? तो वह माउस खरीद कर लाया था। क्या खरीद कर लाया था बच्चा? माउस। पैंतीसवां प्रश्न है, सनी को कौन परेशान करता था? तो सन्नी को चूनू चूहा परेशान करता था, उसकी चीज़ों को कुतर देता था। मुख्य द्वार में विशेषण शब्द क्या है? विशेषण क्या होता है? जो किसी शब्द की विशेषता बताता है, किसी चीज़ की विशेषता बताए। यहाँ पे द्वार की विशेषता क्या बता रहा है? मुख्य। तो मुख्य इसमें विशेषण है। क्या है बच्चा? विशेषण। आप और भी याद रख सकते हो, जैसे काला घोड़ा, मैंने लिखा काला घोड़ा, इसमें आप बताइए कि विशेषण क्या है? तो विशेषण काला है, क्योंकि घोड़ा की विशेषता क्या है कि वो काला है, तो काला इसमें विशेषण शब्द है। सैंतीसवां प्रश्न है, किसी शब्द की विशेषता बताने वाले शब्दों को क्या कहते हैं? विशेषण कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चा? विशेषण। अड़तीसवां प्रश्न है, जो शब्द संज्ञा के स्थान पर आता है उसे क्या कहते हैं? तो उसे हम सर्वनाम कहते हैं। क्या कहते हैं? सर्वनाम। जैसे राम गया था, तो यहाँ पे राम के जगह में मैं लिख दूँ वह, वह गया था, तो यहाँ पे वह किसके जगह में आया है? राम के जगह में। तो राम क्या है? संज्ञा है, संज्ञा के जगह में वह आ रहा है, तो वह सर्वनाम है। उनतालीसवां प्रश्न है, किसी व्यक्ति, जाति, वस्तु, स्थान का नाम बताने वाले शब्दों को क्या कहते हैं?
उसे संज्ञा कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चा? संज्ञा, नाउन। प्रश्न संख्या चालीसवां है, झारखंड की राजधानी कहाँ है? रांची। कहाँ है बच्चा? रांची है। वेरी गुड। तो बच्चा ये थे चालीस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। इसी प्रकार से मैं आपको इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट इंग्लिश के, गणित के और पर्यावरण अध्ययन के भी दूंगा, तो आपको सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना है और इस वीडियो को जल्दी से लाइक करना है। ठीक है बच्चा, आप सभी को आपकी आगामी परीक्षा के लिए बहुत बहुत बेस्ट ऑफ लक बच्चा। आप सभी अच्छे से लिखिएगा, एकदम अस्थिर से लिखिएगा, बिल्कुल भी आपको वहाँ पे ऐसे नहीं करना है कि बहुत ज़्यादा टेंशन, कुछ नहीं बच्चा, आपको आराम से एग्जाम को देना है। सभी कुछ आपने जो पढ़ा है, जो मैंने पढ़ाया है, इसी से आने वाला है। तो सभी को बेस्ट ऑफ लक, अच्छे से लिखिएगा।